Hello friends, welcome to my channel Excellent Coaching. Schedules of reinforcement से स्टार्ट करेंगे आज। रीइंफोर्समेंट का मतलब तो आपको समझ में आ गया है कि जब हम कोई डिज़ायरेबल रिस्पॉन्स देते हैं तो उसको और ज़्यादा स्ट्रेंथन करने के लिए हमें रीइंफोर्समेंट मिलती है, ताकि हम वो रिस्पॉन्स जो है अपना बार बार दें। लेकिन इसमें शेड्यूल्स होते हैं कुछ। शेड्यूल्स मतलब कि रेगुलर रीइंफोर्समेंट मिलेगी, हर बार आप जितनी बार रिस्पॉन्स दोगे उतनी बार आपको रीइंफोर्समेंट मिलेगी, या फिर कुछ टाइम के बाद मिलेगी, कुछ इंटरवल के बाद मिलेगी, या फिर कुछ अमाउंट ऑफ रिस्पॉन्सेज आप दे दोगे उसके बाद रीइंफोर्समेंट मिलेगी। तो कुछ शेड्यूल्स होते हैं और ये शेड्यूल्स वेरी करते हैं अलग अलग रीइंफोर्समेंट के, और उनके बेस पे हमारा बिहेवियर भी डिफरेंट हो जाता है। जैसे कंटिन्यूस शेड्यूल क्या होता है, जब हमें कंटिन्यूसली हर रिस्पॉन्स के बाद एक रीइंफोर्समेंट मिल रही है, उस केस में क्या होता है कि हम जितनी बार रिस्पॉन्स दे रहे हैं हमें कुछ ना कुछ रिवॉर्ड या रीइंफोर्समेंट मिल रहा है। जितनी बार रिस्पॉन्स दे रहे हैं, जैसे कोई बच्चा है वो डेली अपना होमवर्क ख़त्म करता है तो उसको शाम को उसकी फेवरेट चॉकलेट मिलती है। लेकिन उसमें प्रॉब्लम ये आती है कि सपोज़ उसने एक दिन अपना होमवर्क करा और उस दिन शाम को उसको पेरेंट्स चॉकलेट नहीं दे पाए किसी भी रीज़न से, तो क्या होगा, उसको रीइंफोर्समेंट नहीं मिली तो एक या दो बार वो देखेगा, उसके बाद वो अपना होमवर्क करना धीरे धीरे बंद कर देगा। क्यों? क्योंकि एक्सटिंक्शन हो गई, रिवॉर्ड नहीं मिल रहा है, रीइंफोर्समेंट नहीं मिल रही है, तो एक्सटिंक्ट हो गया बिहेवियर। तो इस चीज़ को थोड़ा कम करने के लिए कि जो एक्सटिंक्शन है वो जल्दी ना हो, उसको कंट्रोल करने के लिए शेड्यूल्स बनाए गए हैं कि हम डेली ना दे के कुछ टाइम बाद दें, ताकि सडनली जो रिस्पॉन्स आ रहा है वो बंद ना हो जाए। तो या तो हम कुछ टाइम इंटरवल के बाद दें या फिर हम कुछ अमाउंट के बाद दें कि मतलब वो पाँच दिन अपना होमवर्क करे फिर मिले उसको चॉकलेट, ताकि वो पाँच दिन कम से कम वेट तो करे, या फिर वो पाँच सब्जेक्ट्स का होमवर्क कवर करे तो मिले चॉकलेट। तो या तो अमाउंट के बेस पे या टाइम के बेस पे शेड्यूल्स डिवाइड किए हुए हैं ताकि एक्सटिंक्शन ना हो जाए एकदम से रिस्पॉन्स की। तो उनको Schedules of Reinforcement बोलते हैं। तो सबसे पहले तो जो इसमें ये बताया हुआ है कि इन चीज़ों से फ़र्क पड़ता है, ये कैसे पता चला कि बी एफ स्किनर और बहुत सारे ऐसे साइकोलॉजिस्ट हैं जिन्होंने बहुत लंबे टाइम तक इस चीज़ों पे स्टडी करी और उनको ये आइडिया लग गया कि अगर हम रीइंफोर्समेंट के शेड्यूल्स अलग अलग रखेंगे तो उससे हमारे रिस्पॉन्सेज की एक्सटिंक्शन में फ़र्क आ रहा है। तो हमें रिस्पॉन्स ज़्यादा देर तक अगर चाहिए तो हमें थोड़े से अपने शेड्यूल चेंज करने पड़ेंगे। तो सबसे पहले तो जो मैंने बोला आपको सिंपलेस्ट जो होता है कंटिन्यूस रीइंफोर्समेंट होता है, सी आर एफ शेड्यूल।
मतलब कि जितनी बार आप रिस्पॉन्स दोगे डिज़ायरेबल, उतनी बार आपको रीइंफोर्समेंट मिलेगी। जैसे rat receive food pellet each time it presses a lever, उस एक्सपेरिमेंट में रैट ने जितनी बार वो पैलेट दबाया, फूड का पैलेट, उतनी बार उसको फूड मिला है। जितनी बार उसने वो लीवर दबाया है उतनी बार उसको फूड मिला है। ये तो कंटिन्यूस रीइंफोर्समेंट हो गई। ओके, एग्जाम्पल एक और है, जैसे एक छोटे बच्चे को हर बार ट्वेंटी फाइव सेंट्स मिले जितनी बार उसने अपना शू करेक्ट करेक्टली टाई कर लिया अपने शू लेसेस को। ये तो हो गया कंटिन्यूस रीइंफोर्समेंट। लेकिन इससे भी ज़्यादा बेटर टाइप के रीइंफोर्समेंट्स क्या होते हैं, इससे बेटर, कंटिन्यूस से बेटर वो होते हैं जैसे पार्शियल और इंटरमिटेंट रीइंफोर्समेंट। पार्शियल मतलब पूरा एक साथ ना देना, थोड़े थोड़े गैप में देना या इंटरमिटेंट करके देना, बीच बीच में गैप देके। तो ये ज़्यादा पावरफुल होते हैं। उसमें से सबसे पहले आता है आपका fixed interval. Fixed interval, interval का मतलब क्या होता है? टाइम, ठीक है। अब यहाँ पे इंटरवल फिक्स्ड है, टाइम फिक्स्ड है कि कितने दिनों के बाद रीइंफोर्समेंट मिलेगी। So occurrence of reinforcement depends on the passage of time. थोड़ा टाइम निकल जाए उसके बाद एक रीइंफोर्समेंट मिलेगी, फिर थोड़े दिनों बाद मिलेगी, फिर थोड़े दिनों बाद मिलेगी। तो जैसे सपोज आपको पता है कि कुछ स्कूलों में हर मंडे एग्ज़ाम्स होते हैं, तो बच्चे क्या करते हैं, उनको पता है कि कुछ टाइम बाद रीइंफोर्समेंट मतलब एग्ज़ाम्स आने वाले तो हमें उसके लिए पढ़ना है, तभी हमें आगे ग्रेड्स मिलेंगे। तो उनका रिस्पॉन्स कैसे होता है, वो पूरा हफ्ता नहीं पढ़ते हैं, लेकिन मंडे से दो दिन पहले सैटरडे संडे बैठ के एग्ज़ाम की तैयारी करते हैं। फिर वो बीच में जो मंडे टू फ्राइडे का दिन होता है उसमें वो रिलैक्स करते हैं, फिर वो सैटरडे संडे पढ़ने बैठते हैं मंडे के एग्ज़ाम के लिए। तो जब हम फिक्स इंटरवल कर देते हैं ना, तो एक आइडिया लग जाता है रिस्पॉन्सर, जिसका रिस्पॉन्स आप ले रहे हो सब्जेक्ट को, कि मुझे इतने दिनों बाद ही तो रिइंफोर्समेंट मिलेगी, तो मैं पहले से क्यों पढ़ूँ। तो उस केस में रिस्पॉन्स ऐसे आता है, जैसे पहले रिलैक्स करा, फिर मंडे आ गया एग्ज़ाम है तो पढ़ना शुरू कर दिया, मंडे निकल गया, फिर रिलैक्स हो गया, फिर मंडे आने वाला है पढ़ना शुरू कर दिया, एग्ज़ाम आ गया, फिर मंडे निकल गया, रिलैक्स करना शुरू कर दिया। तो इस तरीके से होता है। इसमें क्या है, एक तो जो रिस्पॉन्स है वो एक्सटिंक्ट नहीं हो रहा है, क्यों? क्योंकि वो पता है कि हर मंडे होना ही है टेस्ट, तो वो थोड़ी थोड़ी देर बाद दोबारा से उस रिस्पॉन्स के लिए तैयारी हो रही है, लेकिन बीच में बहुत लो पीरियड आ जाता है क्योंकि पता है कि फिक्स्ड है time. So when placed on schedule of this type, people generally show pattern in which they respond at lower rates immediately after delivery of reinforcement.
तो जैसे एग्ज़ाम हुआ ग्रेड्स मिल गए, फिर थोड़ा सा लो हो जाएंगे, फिर एग्ज़ाम आने वाले हैं, फिर फिर से फास्ट हो जाएंगे। तो इस तरीके से यहाँ पे भी इन्होंने एग्ज़ाम का ही एग्जाम्पल दिया हुआ है। After a big exam little if any studying take place. तो जैसे एग्ज़ाम एक ख़त्म होता है, बोर्ड एग्ज़ाम भी लगा लो या कोई भी एग्ज़ाम लगा लो, उसके कुछ दिन तक आप रिलैक्स करते हो। As the time for the next test approaches the rate for such behaviour increases dramatically. तो नेक्स्ट आने लगता है तो फिर आप तैयारी करनी शुरू कर देते हो। अब इसके बाद दूसरा एक शेड्यूल और है जिसको वेरिएबल इंटरवल बोलते हैं। वेरिएबल इंटरवल में क्या है, आपको नहीं पता कि एग्ज़ाम कब होगा, कभी भी हो सकता है। अब उस केस में आपका रिस्पॉन्स कैसे होगा, आप कब रिलैक्स करोगे, आपको ये नहीं पता मंडे टू सैटरडे या मंडे टू फ्राइडे जब भी स्कूल खुल रहा है कभी भी एग्ज़ाम हो सकता है, सरप्राइज टेस्ट होते हैं जैसे। अब उस केस में क्या होगा, रिलैक्स कर पाओगे आप, किसी दिन भी नहीं कर पाओगे, तो आपकी जो तैयारी है वो ऐसे रहेगी कंटिन्यूस। किसी दिन एग्ज़ाम हो सकता है, मंडे भी हो सकता है एग्ज़ाम, ट्यूसडे भी हो सकता है, वेनसडे भी हो सकता है, सरप्राइज टेस्ट है, तो ये ज़्यादा बेटर है एक तरीके से। तो the period that must elapse before a response will again yield enforcing reinforcement varies around some average value. तो इसमें कुछ एवरेज वैल्यू देखी जाती है कि इतने मिनिमम टाइम पीरियड के बाद होगा, लेकिन ये फिक्स नहीं होता है, वेरिएबल होता है। मतलब इससे जो सब्जेक्ट है उसको नहीं पता चलता है कि कब रिइंफोर्समेंट मिलेगी, तो वो कंटिन्यूसली रिस्पॉन्स देता ही रहता है। जैसे एक एम्प्लॉय के केस में सुपरवाइज़र कब आ जाए राउंड मारने ऑफिस में या उनका काम चेक करने के लिए, वो कुछ पता नहीं होता, वो रेगुलर इंटरवल पे आता है सुपरवाइज़र। तो उस केस में एम्प्लॉय जो है अपना रेगुलर काम में लगे रहते हैं, टाइम वेस्ट नहीं करते हैं, क्योंकि वो नहीं चाहते कि सुपरवाइज़र उन्हें बातें करते हुआ देख लें या टाइम वेस्ट करता हुआ देख लें। ओके, ऐसे ही कई बार स्पोर्ट्स की उसमें भी होता है, स्पोर्ट्स जो स्पोर्ट्स पर्सन होते हैं उनका drug testing, random drug testing होता है। तो वो अगर ड्रग्स ले रहे हैं अपनी स्पोर्ट्स परफॉर्मेंस को बढ़ाने के लिए, तो वो अगर रैंडमली टेस्टिंग हो रही है तो वो उस चीज़ को अवॉइड करेंगे, तो क्या कि वो पकड़े नहीं जाना चाहते। तो ये ज़्यादा बेटर है इस ए, किसी का बिहेवियर चेंज करने के लिए जिसमें कुछ पता ना हो कब होगा रीइंफोर्समेंट या कब होगा बीच में चेकिंग। फिर आ जाती है next fixed ratio schedule. Fixed ratio schedule में क्या होता है, अमाउंट फिक्स होता है। अमाउंट फिक्स, जैसे कि आपने उन लोगों को बारे में सुना है जो पीस वर्क बेसिस पे काम करते हैं कि एक दिन में अगर वो पचास पीस तैयार करेंगे तो उन्हें पैसे मिल जाएंगे उस चीज़ के, या दो दिन में करेंगे तो दो दिन बाद पैसे मिलेंगे। तो पीस वर्क मतलब कितना अमाउंट ऑफ काम आप कर लोगे।
तो उस केस में क्या है कि उस पर्सन को जल्दी पड़ी रहती है कि मैं अपना काम फटाफट पचास वर्क का ख़त्म करूँ ताकि मुझे पैसे मिले, फिर मैं दो दिन रेस्ट कर लूँगा, फिर अगले पचास वर्क का काम फटाफट करूँगा। तो बीच में फिर वो क्या करता है, वो लगातार बहुत फास्ट काम करता है अपनी रीइंफोर्समेंट के चक्कर में। फिर जब वो रीइंफोर्समेंट पचास वर्क वाली मिल जाती है, फिर थोड़ी देर वो रेस्ट करता है बीच में, फिर वो दोबारा लगातार काम करता है ताकि उसके वो पचास पीस पूरे हो जाए। फिर वो मिल जाती है उसको जब रीइंफोर्समेंट, फिर वो थोड़ी देर रेस्ट करता है। तो इस केस में इस तरीके का ग्राफ बनता है, ठीक है। तो schedule yield a high rate of response though with a tendency toward a brief pause immediately after each reinforcement. तो अगर आपको पता है कि हर पांच चैप्टर के बाद आपका टेस्ट होना है, तो आप फटाफट वो पांच चैप्टर पढ़ोगे, एग्ज़ाम दोगे, फिर रेस्ट करोगे, फिर फटाफट वो पांच चैप्टर पढ़ोगे, एग्ज़ाम दोगे, अगले पांच चैप्टर पढ़ के फिर रेस्ट करोगे। तो ये इसमें ये है, रिस्पॉन्स फटाफट जल्दी जल्दी कर रहे हो लेकिन बीच में पॉज आ रहा है, रुक रहे हो, और जल्दी के चक्कर में कई बार हम उसको अच्छा क्वालिटी नहीं दे पाते, ठीक है। फिर लास्ट में एक और शेड्यूल आ जाता है, variable ratio schedule. Variable ratio में क्या है, अब यहाँ पे कुछ भी नहीं फिक्स्ड है, कितना भी अमाउंट ऑफ काम कर लो, आपको नहीं पता कि कितने देर बाद टेस्ट हो जाएगा, तीन चैप्टर के बाद हो जाएगा कि पांच चैप्टर का होगा कि दस चैप्टर का होगा, कुछ नहीं पता। तो आप हर चैप्टर को बार बार रिवाइज करोगे, हर चैप्टर को बार बार रिवाइज और कंटिन्यूस करते जाओगे जब तक आपकी बुक पूरी नहीं हो जाती। Can not predict how many responses are required before reinforcement will occur. They usually respond at high and steady rate. अब इसमें आप पढ़ते जाओगे, टाइम भी फिक्स नहीं है, चैप्टर भी फिक्स नहीं है, आप कहीं रेस्ट नहीं कर सकते। तो आप कोशिश करोगे कि जल्दी से जल्दी आप सारे चैप्टर रिवाइज करो, तो बहुत हाई रेट ऑफ रिस्पॉन्स होता है और कंटिन्यूस होता है। इसको ईजीली समझने का एक और एग्जांपल देती हूँ। जैसे आपने गैम्बलिंग कैसीनोज़ के बारे में सुना है, वहाँ पे आपको प-, कब नहीं पता कि कब आपकी, जैसे कि उसमें लॉटरी सिस्टम में होता है कि कब आपका नंबर आ जाए या लॉटरी लग जाए। तो उस केस में क्या होता है कि लोग एक के बाद एक अपने स्लॉट्स जो हैं वो आ, करते रहते हैं मशीन में, तो उससे उनको कुछ पता नहीं है कि कितने टाइम वो करेंगे तो उनका चांस आ जाएगा, कितनी बार वो करेंगे तो उनका नंबर आ जाएगा। तो वो वेरिएबल रेशियो में क्या होता है, एक्सटिंक्शन होती ही नहीं है, ट्राई करते ही रहते हैं लोग, तो इसलिए इसमें एक्सटिंक्शन नहीं हो पाता है क्योंकि पता नहीं चलता कि सपोज़ हम आज रुक, एक बार करके रुक गए, दो बार करके रुक गए, हो सकता है नेक्स्ट चांस में आ जाए, हो सकता है कि नेक्स्ट चांस में आ जाए। तो इसीलिए लोगों को गैम्बलिंग की और लॉटरी सिस्टम वगैरह की आदत पड़ जाती है क्योंकि कुछ फिक्स नहीं होता है उसमें कि कब रीइंफोर्समेंट मिल जाए। तो एक्सटिंक्शन बहुत कम होती है इस केस में।
So in fact resistance to extinction is much higher after exposure to a variable ratio schedule. तो अगर इस शेड्यूल से आप एक्सपोज हो जाते हो किसी भी रिस्पॉन्स में तो आपकी जो एक्सटिंक्शन है ना वो बहुत कम हो जाती है, मतलब रेजिस्टेंस बढ़ जाती है एक्सटिंक्शन की। Uh, this phenomenon is known as partial reinforcement effect and seems to occur to for the following reason. ये जो एक्सटिंक्शन जो नहीं होती है ना इस इफेक्ट की, इसको बोलते हैं पार्शियल रीइंफोर्समेंट इफेक्ट, कि आपको नहीं पता कब रीइंफोर्समेंट मिलेगी इसलिए आप रिस्पॉन्स देते ही रहते हो। ये क्यों होता है? When reinforcement has been infrequent and intermittent in its delivery, people or other organisms may continue to respond after all reinforcement has ended. तो चाहे सारी reinforcement देने के बाद भी लोग कंटिन्यू टू रिस्पॉन्ड करते रहते हैं क्योंकि उन्हें पता नहीं चलता है कि बंद हो गया है कि अभी आएगा, क्योंकि फिक्स तो होता नहीं है, कभी दो दिन बाद, कभी चार दिन बाद, कभी पाँच दिन बाद, कभी एक घंटे में, कभी भी रीइंफोर्समेंट मिल रही है तो चाहे रीइंफोर्समेंट देना आप बंद भी हो जाओगे, वो सोचेंगे अभी हो सकता है आगे आएगा। तो it is difficult for them to recognise that reinforcement is no longer available. तो उनको पता ही नहीं चलता है कि रीइंफोर्समेंट आगे नहीं आने वाली है। जैसे एग्जाम्पल यहाँ पे दिया हुआ है, जो लोग गोल्फ खेलते हैं वो शॉट मारते हैं, वो लगातार शॉट पे शॉट मारते हैं, उनको ये नहीं पता चलता कि कब नेक्स्ट शॉट उनका सही जगह पे लग जाएगा। क्यों? क्योंकि अब फिक्स नहीं है वहाँ पे कि इतने शॉट मारने के बाद ही सही जगह पे शॉट लगेगा। तो वही सेम चीज़ है, बहुत ही आपको डेली लाइफ में ये सारी चीज़ें एक्सपीरियंस करने को बहुत मिलती भी होंगी, जहाँ पे कभी आप पहले ध्यान ना दो पर अब आप ध्यान दे के देख सकते हो कि कोई रिस्पॉन्स है वो आपको कब कैसे मिलता है और उसकी रीइंफोर्समेंट पे वो कैसे डिपेंड करता है। तो ये तो चार Schedules of Reinforcement थे जो हमने पढ़े, जिसमें पहला था फिक्स्ड इंटरवल, फिर वेरिएबल इंटरवल, फिर फिक्स्ड रेशियो, वेरिएबल रेशियो। इसके ग्राफ यहाँ पे बने हुए हैं, यहाँ पे इन्होंने दिखाया हुआ है। ये फिक्स्ड इंटरवल है कि हर मंडे एग्जाम हो रहा है तो इस तरीके से परफॉर्मेंस। ये वेरिएबल इंटरवल है, पता नहीं कब हो जाए एग्ज़ाम या पता नहीं कब आ जाए एम्प्लॉय को चेक करने के लिए उनका जो सुपरवाइज़र है, तो कंटिन्यूसली रिस्पॉन्ड हो रहा है। फिक्स रेशो है कि इतने पीस बनाने के बाद ही मिलेगा, तो फटाफट से अपना काम किया फिर रेस्ट किया। और वेरिएबल रेशो में कुछ भी नहीं पता कितना काम करेंगे या कितना टाइम के बाद, तो ये बहुत ज़्यादा हाई होता है। तो ये चार थे Schedules of Reinforcement. इसके आगे नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करते हैं। Thanks for watching.